नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Farm Bills के बारे में कि क्यों farmers protest करने लगे हैं और उनकी क्या परेशानियां हैं Farm Bills के अगेंस्ट, और उन्हें क्यों डर है कि इस बिल के आ जाने से एमएसपी पूरी तरह खत्म हो जाएगा। अगर दोस्तों आपने हमारी पहली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखिए, उसमें हमने यह बताया है कि ये Farm Bills हैं क्या। सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, बात बहुत ही क्लियर है। फर्स्ट बिल में जो चेंजेस किए गए हैं उसके हिसाब से पहले farmers produces only on APMC यानी सरकारी मंडी में बेचा करते थे, लेकिन अब वो अपने प्रोड्यूसर्स को प्राइवेट मार्केट में और दूसरे स्टेट्स में भी बेच पाएंगे। पहले एपीएमसी में उन्हें टैक्स देना पड़ता था, लेकिन अब वो प्राइवेट मार्केट में और अदर स्टेट्स में उन्हें अपने प्रोड्यूसर्स बेचने के लिए कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। इस बिल के अनुसार धीरे धीरे एपीएमसी पूरी तरह इनएफिशिएंट हो जाएगा। कोई भी एपीएमसी में जाएगा ही नहीं क्योंकि वहाँ टैक्स देना पड़ता है। फिर गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल मंडी पर नहीं रहेगा। फिर धीरे धीरे लो स्केल्स फार्मर का एक्सप्लोटेशन स्टार्ट हो जाएगा। और इस बिल में उन्होंने यह भी नहीं कहा है कि प्राइवेट मार्केट में या दूसरे स्टेट्स में उनके प्रोड्यूसर्स को एमएसपी रेट के नीचे नहीं लिया जाएगा। और पहले farmers को कोई प्रॉब्लम्स होता था तो वह सिविल कोर्ट में जाया करते थे, लेकिन अब नए बिल के अनुसार उन्हें एसडीएम या डीएम की मदद लेनी पड़ेगी। और जैसे कि आप जानते हैं, स्टेट्स की पुलिस या कोई भी बड़ा officer only on states government के इशारे पर चलते हैं, तो इससे किसानों को न्याय नहीं मिल पाएगा। और इस प्रोटेस्ट में स्टेट गवर्नमेंट भी शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, पंजाब गवर्नमेंट 3500 करोड़ टैक्स एपीएमसी से रिसीव करती है, लेकिन जब किसान प्राइवेट मार्केट में या अदर स्टेट्स में अपने प्रोड्यूसर्स बेचने लगेंगे तो कोई भी एपीएमसी में ये जाएगा ही नहीं क्योंकि वहाँ टैक्स देना पड़ता है। तो इससे स्टेट गवर्नमेंट को बहुत लॉस होगा। सो दोस्तों, यह था फर्स्ट बिल से होने वाले farmers के प्रॉब्लम्स। सो दोस्तों, सेकेंड बिल से जो किसानों की परेशानियां हैं वह यह है कि कई सारे यूनियन लीडर्स का यह मानना है कि इस बिल के आ जाने से किसान अपने ही खेत में एक मजदूर बनकर रह जाएंगे। किसानों का यह भी कहना है कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में कंपनियां farmers का शोषण करती हैं, उनके प्रोड्यूसर्स को ख़राब बताकर रिजेक्ट कर देती हैं। दूसरी ओर व्यापारियों का यह भी डर है कि जब बड़े मार्केट लीडर्स farmers के प्रोड्यूसर्स को खेती से ही खरीद लेंगे तो फिर सरकारी मंडी में यानी एपीएमसी में या लोकल मार्केट्स में कोई जाएगा ही नहीं। धीरे धीरे एपीएमसी और लोकल मार्केट्स बंद हो जाएंगे। थर्ड इशू यह है कि किसानों को डर है कि चीटिंग की पॉसिबिलिटीज़ बढ़ जाएंगी, क्योंकि सरकार के नए लॉज के अकॉर्डिंग सिर्फ एक पान कार्ड के बेस पर किसानों से क्रॉप परचेस कर सकते हैं। एक्ट में अमेंडमेंट बड़ी कंपनियों और बड़े व्यापारियों के हित में किया गया है। farmers का कहना है कि जिन क्रॉप्स से स्टॉक लिमिट हटा दिया गया है उन क्रॉप्स को ये कंपनियां और सुपरमार्केट सस्ते दामों पर खरीद कर गो-, अपने गोदाम भर लेंगे और बाद में ऊंचे दामों पर ग्राहकों को बेचेंगे। और इन्होंने एमएसपी के गोदामों की स्टोरेज को बढ़ाने की कोई बात नहीं की है। जैसे कि आप जानते हैं, एमएसपी गोदाम्स में कई सारे प्रोड्यूसर्स पड़े पड़े ख़राब हो जाते हैं क्योंकि उधर कोल्ड स्टोरेज की कोई अच्छी व्यवस्था नहीं है। सो फ्रेंड, यह थे Farm Bills से होने वाले farmers के प्रॉब्लम्स। हम ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you.